Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है Competition Community में। मैं हूं अभिषेक गौरा और हम डील कर रहे हैं current affairs. कल हमने डील किया था राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी को, जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहे हैं। आज हम उनके ऊपर बहुविकल्पीय प्रश्नों को क्या करके देखते हैं, सॉल्व करके देखते हैं कि किस प्रकार से हमारे सवाल बनाए जा सकते हैं। सबसे पहला जो हमारा सवाल होगा, where was the NATO summit of the year 2024 recently held? यानी कि वर्ष 2024 का नाटो जो शिखर सम्मेलन है उसे हाल ही में कहां आयोजित किया गया था? Option A London, option B Santiago, option C Geneva या फिर ऑप्शन नंबर डी वॉशिंगटन। आप सभी से अनुरोध रहेगा, चाहे हमारे कमेंट सेक्शन का यूज करें या फिर आप लोग किसका यूज करेंगे, पेन कॉपी लेकर के आप सभी बैठेंगे और अपने सभी क्वेश्चंस को यहाँ पर डील करते चलेंगे। अंतिम में आप लोग सेल्फ इवैल्यूएशन करेंगे या फिर स्व मूल्यांकन करेंगे। तो कहाँ हुआ था भाई नाटो का शिखर सम्मेलन? लंदन, सैंटियागो, जिनेवा या फिर वॉशिंगटन डीसी। आंसर यहाँ पर आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या है ये ऑप्शन नंबर डी? और क्या है option number D? Washington DC. तो वॉशिंगटन डीसी में क्या हुआ था, हाल ही में आपका आयोजन कराया गया था किसका? नेटो के शिखर सम्मेलन का, है ना। चलिए अगला चलते हैं। Where is the headquarters of NATO located, या फिर नाटो का मुख्यालय कहां पर है? Geneva, Switzerland, Brussels, Belgium, Moscow, Russia या फिर सिडनी, ऑस्ट्रेलिया। कहां पर है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 4 अप्रैल 1949 को की गई थी, एक किसके रूप में? मिलिट्री और मिलिट्री अलायंस के रूप में, मिलिट्री अलायंस के रूप में, सैन्य गठबंधन के रूप में क्या किया गया था, इसका निर्माण कराया गया था 4 अप्रैल 1949 को। कहाँ है इसका मुख्यालय? Geneva, Switzerland, Brussels, Belgium, Moscow, Russia या फिर सिडनी, ऑस्ट्रेलिया में है।
यहाँ पर आप लोगों का जो जवाब हो जाएगा वो है ऑप्शन नंबर बी बेल्जियम या फिर उसकी ब्रूसेल्स। बेल्जियम में है क्या? नेटो का हेडक्वार्टर्स। अगला क्वेश्चन हमारे पास में है, who amongst the following Indian personality received Chevalier de la Legion Knight of Legion Honour. अब देखिए ये जो आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, फोर, फाइव और सिक्स है, इन चारों को आप लोग एक साथ पहले डील करेंगे, उसके बाद हम एक एक करके इन चारों का क्या देंगे आप लोगों को जवाब देते चलेंगे। तो निम्नलिखित में से किस भारतीय व्यक्ति को Chevalier de la Legion Knights of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है? नरेंद्र मोदी, किरण मजूमदार शॉ, रोशनी नडार या फिर इनमें से कोई नहीं। आप लोग सबसे पहले इसका जवाब देंगे, फिर हम जाएंगे अगले क्वेश्चन में। शेवेलियर डी ला लीजियन जो है, Knight of the Legion of Honour is the highest civilian award of which country? Chevalier de la Legion, Knight of the Legion of Honour किस देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? इसका आप लोग जवाब देंगे। ऑप्शन नंबर ए है France, B Germany, C Russia या फिर डी थाईलैंड, है ना। तो दो क्वेश्चन क्या हो गए सेम जो है आपका Knight of the Legion of Honour उसे किसे दिया गया है भारतीय व्यक्ति को, कौन से देश का ये क्या है सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, who amongst the following personalities of India received the Order of Saint Andrew the Apostle? Bharat के किस निम्नलिखित व्यक्ति को Order of the Order of Saint Andrew the Apostle से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन आपके पास में बिल्कुल सेम है, कौन कौन से? नरेंद्र मोदी, किरण मजूमदार शॉ, रोशनी नडार या फिर नन ऑफ the above. और अगला जो आप लोगों के लिए क्वेश्चन है वो है, The Order of Saint Andrew the Apostle is the highest civilian award of which of the following country? Order of Saint Andrew the Apostle किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है? फ्रांस, जर्मनी, रशिया या फिर थाईलैंड? ये चारों सवाल का आप लोग जवाब अपने अपने पास में लिख करके रखिए या फिर कमेंट सेक्शन में लिखिए। हम वापस चल के फिर से क्या करेंगे, चारों क्वेश्चन का आपको जवाब देंगे, है ना। तो ये Order of Saint Andrew Apostle कौन से देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है? Saint the Order of Saint Andrew Apostle किसे दिया गया, पांचवा क्वेश्चन। फिर Knight of Legion of Honour किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और Knight of the Legion of Honour किस व्यक्ति को दिया गया था।
हाल ही में दिया गया है। ये सभी घटनाएं आपकी 7 जुलाई से लेकर के 13 जुलाई के बीच में ही हो रही हैं। तो इसका जवाब आप लोगों के पास में हो जाएगा option number C Roshni Nadar. Option number C Roshni Nadar को विश्व में बिजनेस और स्टेबिलिटी के लिए क्या दिया गया है, उनके कार्य किए हुए कार्यों को सराहना के लिए ये दिया गया है आपका क्या, Chevalier de la Legion, Knight of the Legion of Honour. और ये कौन से देश का सर्वोच्च सम्मान है? फ्रांस, जर्मनी, रशिया, थाईलैंड। तो ये आपके फ्रांस का क्या है, सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इसी प्रकार the Order of Saint Andrew the Apostle है, ये दिया गया है किसे? भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी को। और ये कौन से देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है? तो ये है आपके रशिया का नागरिक सम्मान। तो क्योंकि दो अलग-अलग देशों के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से हमारे देश के दो बहुत ही ख्याति प्राप्त व्यक्तित्वों को क्या दिया गया है, सम्मान दिया गया है। और क्योंकि दोनों के नाम कुछ मिलते जुलते हैं तो वहां पर क्लैरिटी के लिए हमने ये क्या किया है, इन चारों क्वेश्चन को आपको इस तरीके से डील कराया है। आप कोशिश करेंगे इसको एक बार और जरूर देखेंगे, तब जाकर के ये क्या होगा, आपके लिए क्लियर होगा। हाल ही में भारत में खबरों में रहा जोरावर क्या है, है ना? तो the Zorawar recently seen in news in India is what? Indigenously built light tank, joint military exercise between India and Mongolia, unmanned aerial vehicle, joint naval exercise between India and Sri Lanka. स्वदेशी रूप से निर्मित हल्का टैंक है, भारत और मंगोलिया के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है, मानव रहित हवाई वाहन है, या फिर भारत और श्रीलंका के बीच एक संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है। इनमें से क्या है जोरावर? बताइए क्या है जोरावर? तो जोरावर है भारत में स्वदेशी रूप से निर्मित एक लाइट टैंक। क्या है? एक लाइट टैंक है ये, स्वदेशी रूप से बना हुआ। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। What is nomadic elephant? Nomadic elephant जो हाल ही में चर्चा का विषय रहा है, ये क्या है? Indigenously built light tank, joint military exercise between India and Mongolia, अनमैन्ड एरियल व्हीकल या फिर joint naval exercise between India and Sri Lanka. स्वदेशी रूप से निर्मित लाइट टैंक है, भारत और मंगोलिया के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, मानव रहित हवाई वाहन है, या फिर भारत और श्रीलंका के बीच में आपका संयुक्त नौसेना का अभ्यास है। ये क्या नोमैडिक एलिफेंट, बताइए क्या है? तो ये आप लोगों के लिए जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, किसके किसके बीच में? इंडिया और मंगोलिया के बीच में। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Which country recently launched world's first motorcycle to run on compressed natural gas? किस देश ने हाल ही में संपीड़ित प्राकृतिक गैस सी एच फोर, जिसे हम क्या बोलते हैं, मीथेन, है ना, मीथेन कहा जाता है, इससे चलने वाला मोटरसाइकिल या फिर दो पहिया वाहन लॉन्च किया है किस देश ने? Japan, China, India, France. Japan, China, India या फिर फ्रांस। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जो जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, Bharat. Bharat ने ही हाल ही में क्या किया है, सीएनजी से चलने वाला मोटरसाइकिल या फिर बाइक लॉन्च की है। और ये बाइक कौन सी है, कौन सी बाइक है ये? ये है आपका बजाज फ्रीडम 125, बजाज फ्रीडम 125 सीसी वाली। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दसवां। Which Indian AI model was featured in recently held Miss AI World Beauty Contest? हाल ही में आयोजित मिस एआई विश्व सौंदर्य प्रतियोगिता के में किस भारतीय एआई मॉडल को शामिल किया गया है, ये आपसे पूछा जा रहा है। Option number A Zara Shatavari, option number B Lara Malshahi, option number C Clara County और ऑप्शन नंबर डी केंजा लेली। भारत की एआई मॉडल जिन्हें क्या किया गया है, एआई मिस वर्ल्ड जो आपका कॉन्टेस्ट हुआ था उसमें शामिल किया गया था, जारा शतावरी, लारा मलशाही, क्लारा काउंटी या फिर केंजा लैली।
तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जारा शतावरी। और वहीं जो आपकी ये केंजा लैली हैं, ये मोरक्को की एआई इन्फ्लुएंसर हैं या फिर एआई ब्यूटी रही हैं, और इन्होंने क्या किया है, ये कॉन्टेस्ट जीत लिया है, ये विनर रही हैं। मतलब ये Miss World, Miss AI World बन गई हैं, ये मिस एआई वर्ल्ड का सम्मान इन्हें प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा देश आंतरिक क्रिकेट परिषद द्वारा आंतरिक अंतरराष्ट्रीय इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी, तो निम्नलिखित में से कौन सा देश अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा पुरुष और महिला दोनों श्रेणियों में महीने का सर्वोच्च खिल-, सर्वोच्च खिलाड़ी का पुरस्कार पाने वाला पहला देश बन गया है? मतलब ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी, किसी नेशन को दोनों ही, यानी कि best player of the month male और best player of the month female दोनों ही दिए गए हों, और वो देश कौन सा बन गया है ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर ए है पाकिस्तान, या फिर बी है श्रीलंका, ऑप्शन नंबर सी है इंग्लैंड, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इंडिया। कौन सा वो देश है जिसे प्लेयर ऑफ द मंथ दोनों दिए गए हैं? पहली बार ऐसा हुआ है, मेल और फीमेल दोनों ही दे दिए गए हों। कौन सा नेशन है वो, ये आप लोगों को बताना है। पाकिस्तान, श्रीलंका, इंग्लैंड या फिर भारत। यहां पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी इंडिया। और जसप्रीत बुमराह, जसप्रीत बुमराह को क्या मिला है? प्लेयर ऑफ द मंथ मिला। अच्छा ठीक है, ये भी हमारा सवाल है, आगे देखते हैं। Who amongst the following became the player of the month male June by International Cricket Council? अभी हमने देखा जसप्रीत बुमराह, बुमराह को क्या दिया गया है? Player of the month male June का खिताब से नवाजा गया है। इसके बाद में हमारे पास में है निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा जून माह की सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी महिला बनी है, है ना? तो फीमेल किसे दिया गया है player of the month? Manpreet Kaur, Smriti Mandhana, Deepti Sharma या फिर none of the above. Male दिया गया है किन्हें? जसप्रीत बुमराह। और यही जसप्रीत बुमराह क्या रहे हैं, जो हाल ही में टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप हुआ उसके मैन ऑफ द सीरीज भी रहे हैं या फिर प्लेयर ऑफ द सीरीज भी रहे हैं।
Player of the series. और इसके साथ आप लोग हमें कमेंट करके इस फैक्ट का जवाब देंगे, वो कौन सा भारतीय क्रिकेटर है जिसे टी ट्वेंटी कप में या फिर टी ट्वेंटी के फॉर्मेट में सबसे पहला रैंक मिल गया है ऑलराउंडर होने के लिस्ट में, यानी कि ऑलराउंडर्स की लिस्ट में टी ट्वेंटी में टॉप करने वाला हमारे भारतीय पहला कौन सा क्रिकेट प्लेयर बन गया है। यहां पर आप लोगों के लिए जो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी हो जाएगा आंसर, यानी कि स्मृति मंधाना को क्या बनाया गया है, player of the month female बनाया गया है। ठीक है, Who amongst the following have been appointed as flag bearers for India in Paris Olympic? Paris Olympic में निम्न में से किसे भारत के ध्वजारोहक के रूप में नियुक्त किया गया है? ये सब किसकी बात हो रही है? इनॉग्रेशन, इनॉग्रल जो फंक्शन होता है, इनॉग्रल फंक्शन, उसमें किन्हें बनाया गया है ये पूछा जा रहा है। पीवी संधू, ए शरत कमल, गगन नारंग, विनेश फोगट। केवल एक, केवल एक और दो, केवल एक दो तीन, या फिर एक दो तीन और चार, चारों को ही बनाया गया है। पीवी सिंधु, ए शरत कमल, गगन नारंग, विनेश फोगट। पीवी सिंधु जो है ये हमारे भारत की स्टार क्या है, बैडमिंटन प्लेयर हैं। वहीं जो अचंत शरत कमल है ये हमारे टेबल टेनिस के प्लेयर हैं। गगन नारंग हमारे क्या है, शूटर हैं। और विनेश फोगाट हमारी क्या है, रेसलर है, है ना। हो सकता है कभी आप लोगों को ऐसा मैच द फॉलोइंग में भी दिया जा सकता है। तो जो हमारे इनॉग्रल फंक्शन होने वाला है पेरिस ओलंपिक का, उसमें जो ध्वजारोहक या फिर फ्लैग बेरर्स होने वाले हैं इंडियन टीम के, वो होने वाले हैं ऑप्शन नंबर बी वन एंड टू, यानी कि पीवी सिंधु और अचंत शरत कमल, ये दोनों ही क्या करने वाले हैं, ध्वजा हमारा वाहक के रूप में हमें देखने को मिलेंगे। अगला सवाल हमारे पास में है, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए चीफ डी मिशन नियुक्त किया गया है? यानी कि चीफ डी मिशन के रूप में किस खिलाड़ी को क्या किया गया है, नियुक्त किया गया है? पीवी सिंधु, अचंत शरत कमल, गगन नारंग या फिर विनेश फोगाट। इनमें से कौन से वो खिलाड़ी हैं जिन्हें एक हिसाब से पेरिस ओलंपिक का लीडर घोषित किया गया है? पीवी सिंधु, ए शरत कमल, गगन नारंग या फिर विनेश फोगाट।
तो यहां पर आप लोगों के लिए जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, Gagan Narang. Gagan Narang ही है वो व्यक्ति जिन्हें क्या किया गया है, आपका चीफ डिमिशन नियुक्त किया गया है पेरिस ओलंपिक के लिए। यहाँ हमारा खत्म होता है जुलाई महीने के दूसरे हफ्ते में हुए सभी समसामयिकी, यानी कि छत्तीसगढ़ राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी, साथ साथ उनके ऊपर बेस्ड क्या बहुविकल्पीय प्रश्न। हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपनी current affairs की जर्नी में एक्सेल कीजिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।